वेल्कम तो माई चैनल फ्रेंड्स आज हम आपको बताएंगे बहुत ही प्यारा डिजाइन जिसे आप आप डिजाइन भी स्वेटर में डाल सकते हो और बार्डर भी बना सकते हो आप इसका जो बहुत ही प्यारा बन कराता है और ये 2 प्लस 1 यानि कि 3 की मल्टिपल ये फंदे में डिजाइन बन कर तयार होगा तो हमने ये 12 फंदे डाले हुए हैं तो दो फंदे साइट के हैं और डिजाइन के हैं तो चलिए आज हम आपको डिजाइन बताना शुरू करते ह पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए देखिए फंदे को उतार लेते हैं अगर आप बुनाई करते हैं तो बुनाई कर लीजिएगा इसके बाद उनके धागे को अपनी शाइट कीजिएगा एक फंदा आप उल्टा बुनाई कीजिएगा इसके बाद आप उनके धागे को पीछे ले जाएगा और इसी आप देखिए ये दो फंदे में हम डिजाइन डालेंगे तो पहले हम बैक साइट से इस फंदे में देखिए बैक साइट से इस फंदे में हम एक बार सिधा ऐसे फिर इसके बाद हम आगे वाले फंदे की बुनाई करेंगे, तो हमने दोनों फंदे बुनाई कर ली, अब इसे हम स्लिप कर देंगे ऐसे, फिर उनके धागे को आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, और फिर उनके धागे को बैक साइड ले जाएंगे, अब देखिए इस फंदे को छोड़कर इस फंदे में हम यहां से यह बैक साइड देखिए आप फ्रेंड्स यह बैक साइड में हम इस फंदे में जो है यह बैक साइड से हम पहले बुनाई करेंगे फिर इसके बाद जो है आगे वाले फंदे में हम बुनाई करेंगे फिर इसे स्लिप कर देंगे दोनों फंदों को उनके धागे को अपनी शाइड लाएंगे एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे फिर उनके धागे को बैक साइड ले जाएंगे देखिए ये हम इस फंदे में देखिए इस फंदे में बैक साइड से हम यहां से हम एक बार बुनाई करेंगे फिर आगे वाले फंदे में हम बुनाई करेंगे फिर इस दोनों फंदों को स्लिप कर देंगे फिर उनके धागे को अपनी side लाएंगे, एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे, और ये side का one फंदा है, इसे हम सीधा बुनकर ले लेते हैं, तो friends ये first row हमारा complete हो गया, ये two row का ही design है, चले आपको second row, back side आपको बताते हैं, तो friends हमारा ये wrong side है, wrong side में देखिए क्या करना है, first फंदे को हम slip कर लेते हैं, इसके बाद हमने जो उनके धागे को पीछी किया, जो हमने right side में उल्टा बुनाई किया था, हमें wrong side में उसे सीधा बुनाई करना है, फिर इसके बाद उनके धागे को अपनी side लाएंगे, तो जैसे हमने उसमें देखिए, ये दो फंदे हमारे हैं, तो पहले हम इस फंदे में एक बार बुनाई करेंगे उल्टा, फिर हम आगे वाले फंदे में, इस फंदे में हम दुबारा बुनाई करेंगे, फिर दोनों फंदों को हम slip कर देंगे, फिर उनके धागे को back side ले जाएंगे, और एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे, उनके धागे को अपनी side लाएंगे, अब एक दोन फंदों में देखिए, इस फंदे को पहले हम बुनाई करेंगे, फिर इसके बार हम इस फंदे की बुनाई कर लेंगे, फिर उनके धागे को पीछी ले जाएंगे, हम एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे, फिर उनके धागे को आगे लाएंगे अपनी side, पहले इस फंदे की बुनाई करेंगे, फिर इसके बार इस फंदे की बुनाई करेंगे, और इसके बाद देखिए, उनके धागे को back side ले जाएंगे, एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे, उनके धागे को अपनी side लाएंगे, ये last का फंदा है, इसे हम बुनाई कर लेंगे तो friends, ये design इसी तरक बनकर आना शुरू हो जाएगा, केवल दो रो का design है, आप जो है, एक और दो, दो सलाईया ये ही repeat करते आप जाएंगे, आपका design बनता चला जाएगा, तो इसे आप border बनाएं, या cardigan में डालें, या बच्चो के setter में डालें, जैन्स में डालें, बहुत ही प्यारा बनकर आएगा friends, इसे आप किसी तरह भी यूज कर सकते ही design को, तो आप friends, ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद friends, अभी तक चैनल subscribe कर लिजिएगा, बाई बाई, थांक यू